जय हिंद दोस्तों, मैं मनीष कुमार स्वागत करता हूं आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के न्यू रिक्रूटमेंट JHT यानी कि जूनियर हिंदी ट्रांसलेशन 2024 के online form fill up process के बारे में। दोस्तों मोबाइल के माध्यम से कैसे फॉर्म करें, फॉर्म भरेंगे, आपको स्टेप बाय स्टेप एक लाइव फॉर्म फिल करके दिखाएंगे, प्रत्येक बिंदु को समझाते हुए, ताकि आपसे फॉर्म भरने में कोई भी गलती न होने पाए। तो सबसे पहले दोस्तों इसके बारे में आपको मैं शॉर्ट में कुछ बता देता हूं, उसके बाद जो है आपको हम फॉर्म फिल करके दिखाएंगे। दोस्तों अगर महत्वपूर्ण तिथियों की बात की जाए तो 2 अगस्त 2024 से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुकी है। इसकी अंतिम तिथि है 25 अगस्त 2024। अब यहाँ दोस्तों परीक्षा की तिथि भी घोषित हो चुका है, अक्टूबर से नवंबर 2024 में होगा। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, आवेदन फीस की बात की जाए तो सौ रुपये जनरल ओबीसी का है, एस सी एस टी का जीरो पैसे फीस है, महिला का जीरो पैसे फीस है। अब दोस्तों आयु, अब दोस्तों देखेंगे यहाँ पे कोड दिया गया है और पद का नाम दिया गया है। जैसे जूनियर ट्रांसलेटर है, जूनियर ट्रांसलेटर रेलवे, ये सब देखिए पद का नाम है, किस किस विभाग में निकला है वो दिया गया है। तो इसमें जो आपका एलिजिबिलिटी है यानी कि शैक्षिक योग्यता, तो देखा जाए तो जैसे आप देखिए ए से लेके डी तक जो ग्रुप में निकला हुआ है, ये जो कोड है ए से लेके डी तक जितने पद हैं, इसमें आपको अनिवार्य विषय के रूप में अंग्रेजी या हिंदी के साथ या हिंदी या अंग्रेजी में मास्टर डिग्री आपके पास है, यानी कि एम ए किए हैं आप, मास्टर डिग्री किए हैं हिंदी या अंग्रेजी में, तो इसके लिए आप एलिजिबल होंगे। या तो अंग्रेजी माध्यम के साथ किसी भी विषय में मास्टर डिग्री आपके पास है और डिग्री में अनिवार्य रूप के विषय में हिंदी और हिंदी से अंग्रेजी या अंग्रेजी से हिंदी ट्रांसलेशन में मान्यता प्राप्त डिप्लोमा कोर्स या दो वर्ष का अनुभव अगर आपके पास है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। वही यहाँ पे देखा जाए तो जो इसमें देखेंगे दिया गया है कोड ई यानी कि विभिन्न विभागों में सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर, तो अनिवार्य विषय के रूप में अंग्रेजी ये मास्टर डिग्री इसमें भी मांगा है, ठीक है। सेम चीज़ें हैं, बस यहाँ पे दिया गया है अंग्रेजी या हिंदी में हिंदी ट्रांसलेशन में मान्यता प्राप्त डिप्लोमा कोर्स और तीन वर्ष का इसमें अनुभव मांगा है। यानी कि दोनों के लिए जो है कि ए से लेके ई तक एक ही शैक्षिक योग्यता है, बस ई के लिए जो है तीन वर्ष का अनुभव मांगा है, ठीक है। यदि मान लीजिए अनुभव कब मांगा है, जब आपके पास हिंदी ट्रांसलेशन में प्राप्त डिप्लोमा कोर्स या तीन वर्ष का अनुभव यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अब दोस्तों इसके विषय में और भी महत्वपूर्ण जानकारी है जो कि आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा, एक बार समझ लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को फिल करिएगा। तो चलते हैं दोस्तों, आपको हम फॉर्म फिलअप प्रोसेस पर लेकर प्रैक्टिकली रूप से देखेंगे तो काफ़ी समझ में आएगा।
अब दोस्तों फॉर्म को फिल करने के लिए आ जाइएगा यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये जो नया वेबसाइट लॉन्च हुआ है इसी पे आ जाएंगे, S S C dot go dot in लिख के सर्च करेंगे, इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब यहाँ आने के बाद देखेंगे यहाँ पे लॉगिन आर रजिस्टर्ड लिखा मिलेगा, सिंपल इस पर क्लिक करेंगे। यदि आप मान लीजिए पुराने कैंडिडेट है तो यहाँ पे जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करिएगा, यहाँ अपना पासवर्ड फिल करेंगे और इस कैप्चा को यहाँ फिल करके यहाँ से लॉगिन करेंगे। लेकिन आप अगर नए कैंडिडेट हैं, इसके पहले ssc का कोई भी फॉर्म नहीं भरे हैं, ठीक है, तो आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे आप यहाँ देखेंगे आप रजिस्टर नाउ का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल इस पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो दोस्तों यहाँ देखेंगे इस प्रकार से फॉर्म खुलेगा। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसका मैं इस पर एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ हूँ, इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दे दूँगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। मैं डायरेक्ट आपको फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा इसमें। तो यहाँ दोस्तों लॉगिन करेंगे सबसे बड़ी। दोस्तों जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट रहेगा तो आप यहाँ पे लॉगिन कर लीजिएगा। ऊपर जो है अपना O T R number fill करेंगे, पासवर्ड फिल करके कैप्चा फिल करके लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन करते दोस्तों आप यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। इसमें ऊपर देखेंगे आपकी सारी जानकारी शो करेगा जो कि आपने ओ टी आर में फिल किया है। अब नीचे स्क्रॉल करके बढ़िएगा तो यहाँ देखेंगे लाइव एग्जामिनेशन में आपको कंबाइंड हिंदी ट्रांसलेटर यहाँ पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे अप्लाई करने के लिए देखिए अप्लाई का बटन दिखेगा, सिंपल इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, स्क्रॉल करेंगे फिल फॉर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते दोस्तों आपकी सारी जानकारी यहाँ पे शो करेगी जो आपने ओ टी आर में भरा था, हर एक जानकारी शो करेगा। स्क्रॉल करके बढ़ेंगे, यहाँ से देखेंगे नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ देखिए डाटा सेव सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद अब दोस्तों आप यहाँ पे देखिए आ जाएंगे एजुकेशनल डिटेल के ऑप्शन पे। तो यहाँ पे हाईएस्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ से आप पीएचडी हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो अपने अकॉर्डिंग अपनी हाईएस्ट डिग्री को चूज़ कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे ग्रेजुएशन की जानकारी देंगे, सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इनमें से आपने क्या किया है, बीए किया है, बी बी ए ऑनर्स है, B B A, B C A, जो भी आप किए होंगे उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। पासिंग ईयर आपका क्या था, किस साल में आपने ग्रेजुएशन पास किया था उसको सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ देखिए स्टेट यूटी यानी कि किस राज्य से आपने पास किया है ग्रेजुएशन, उस स्टेट को चूज़ करेंगे। अब यहाँ देखेंगे नेम ऑफ द यूनिवर्सिटी, तो जो राज्य आप चूज़ करेंगे उस राज्य में जितने भी यूनिवर्सिटी होंगे सब यहाँ शो करेंगे। तो जो आपका यूनिवर्सिटी होगा जहाँ से आपने ग्रेजुएशन किया है, जिस यूनिवर्सिटी से, उसको यहाँ से चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए सब्जेक्ट आपका कौन कौन सा था, कौन कौन सा था, तो उस सब्जेक्ट को यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। जैसे मान लीजिए आप हिंदी से किए हैं उसके बाद जो आपका एक और विषय होगा उसको फिल कर दीजिएगा। लास्ट में दो सब्जेक्ट होता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, तो किस मीडियम से पढ़ाई किए हैं, हिंदी या इंग्लिश, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे रोल नंबर फिल करेंगे ग्रेजुएशन का, परसेंटेज कितना पाए हैं परसेंटेज यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। स्क्रॉल करके नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन की जानकारी देंगे, तो डिटेल ऑफ क्वालिफाइंग एजुकेशनल पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आपने कौन सा एक, इसमें से किया हुआ है, एल एल एम किए हैं या एम ए हैं, एम बी ए हैं, तो अपने अकॉर्डिंग अपना यहाँ पे सिलेक्शन कर लीजिएगा पोस्ट ग्रेजुएशन का। उसके बाद ई क्यू स्टेटस पास है या अपीयरिंग है, तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग चूज़ करेंगे। पास होंगे तो पास चूज़ करिएगा। अब पासिंग ईयर आपकी क्या है, तो यहाँ से पासिंग ईयर चूज़ कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे स्टेट यूटी पे क्लिक करेंगे तो किस राज्य से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई किया है उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए किस यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। सभी यूनिवर्सिटी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद देखिए सब्जेक्ट आपका कौन सा है, इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन आप किस सब्जेक्ट से किए हैं उस सब्जेक्ट को यहाँ पे लिख देंगे। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन क्या है आपका, हिंदी या इंग्लिश, तो अपने अकॉर्डिंग चूज़ करेंगे। अब यहाँ पे रोल नंबर फिल करिएगा पोस्ट ग्रेजुएशन का, यहाँ पे परसेंटेज फिल कर दीजिएगा। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, सेव हो जाएगा, ओके कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे आप आ जाएंगे इस प्रकार से एडिशनल इन्फॉर्मेशन सेकंड पे, तो एक्स सर्विसमैन होंगे तो यस नो में जवाब देंगे। आयु में छूट चाहिए तो यहाँ पे यस करेंगे, तो यस करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको किस बेसिस पे आयु में छूट चाहिए, एस सी एस टी या डिफेंस यहाँ पे पर्सनल है, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप चूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए do you want to make your personal information, तो यानी कि यहाँ पे यस कर दीजिएगा, आप अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन साझा करने को तैयार हैं ssc के साथ। उसके बाद यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा, ये सेव हो जाएगा। अब देखिए अगला ऑप्शन मिलेगा आपको सेंटर चूज़ का, तो यहाँ से प्रेफरेंस देंगे सेंटर का, तो अपना एक सेंटर यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। तीन सेंटर चूज़ करना है, तीनों सेंटर जो आपके लिए अच्छा होगा उसको चूज़ कर लीजिएगा। आगे बढ़ेंगे, ये देखिए डिसेबिलिटी के लिए दिया गया है छब्बीस नंबर, यहाँ पे are you person with bench mark, ये जो दिव्यांग कैंडिडेट है उनके लिए है। अब पूछेगा यहाँ पे देखिए छब्बीस पॉइंट थ्री नंबर पे do you have physical limitation, यहाँ पे दिया गया है। तो अब देखिए यहाँ पे दिया गया है छब्बीस पॉइंट थ्री नंबर पे do you have physical limitation, तो यहाँ पे कोई लिखने में आपको समस्या है तो आप अपने लिए एक राइटर लेके आएंगे, बगल में आपके बैठेगा, लिखेगा, आप बोलेंगे, आप बताएंगे, ठीक है। तो ऐसा आपको अगर चाहिए तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे देखिए translation course Hindi to English. अब देखिए यहाँ पे आपको अगला ऑप्शन मिलेगा सत्ताईस नंबर पर ट्रांसलेशन, Course Hindi to English with vice versa. यहाँ पे तो पास हैं आप या अपीयरिंग है, जैसे आप पास पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको जानकारी देना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम देंगे ऊपर में, उसके बाद देखिए यहाँ पे कॉलम बना हुआ है ड्यूरेशन ऑफ कोर्स, तो यहाँ सेकंड नंबर में ड्यूरेशन ऑफ कोर्स को फिल करेंगे। अब देखिए यहाँ पे दिया गया रोल नंबर, रोल नंबर क्या था आपका उसको फिल करना पड़ेगा तीन नंबर पे। ईयर ऑफ पासिंग और परसेंटेज इसी प्रकार से आप इसमें फिल करेंगे। ठीक है, यदि मान लीजिए आप अपीयरिंग है तो अपीयरिंग फिल करेंगे और अपीयरिंग में आपको यहाँ पे सिलेक्ट ईयर कब आप पास करेंगे उसको चूज़ करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ देखिए वर्क एक्सपीरियंस पूछा है, एक्सपीरियंस ऑफ ट्रांसलेशन वर्क, तो यस करिएगा अगर एक्सपीरियंस है तो। तो फिर देखिए वही जानकारी देंगे, name of the office, department, ministry, कहाँ कहाँ जॉब किए हैं इसके बारे में देना पड़ेगा, नहीं तो नहीं है तो नो कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। यहाँ देखिए डाटा सेव हो जाएगा, ओके करेंगे। अब यहाँ पे आप आ जाएंगे देखिए फ़ोटो और सिग्नेचर के ऑप्शन पे। तो चलिए मैं यहाँ पे अपलोड करके दिखाता हूँ फ़ोटो और सिग्नेचर भी। तो दोस्तों यहाँ देखिए कैप्चर लाइव फ़ोटो पे क्लिक करके फ़ोटो अपलोड कर लीजिएगा और यहाँ पे सिग्नेचर। और दोस्तों कैसे अपलोड करेंगे अगर समस्या आ रही है आपको तो इस पर मैं एक वीडियो बनाया हुआ हूँ। SSC के कोई भी आप फॉर्म भरेंगे तो वो मेथड से आप करेंगे तो आपका सिग्नेचर भी लग जाएगा और फ़ोटो भी लग जाएगा आसानी से। हाँ दोस्तों मैं अपना सिग्नेचर देखिए अपलोड कर चुका हूँ, सक्सेसफुल यहाँ पे हो चुका है। उसके बाद सक्सेस हो गया, ओके कर दीजिएगा। ओके करेंगे। अब देखिए आपका प्रिंट प्रीव्यू कुछ इस प्रकार से दिखेगा, जो आपने अभी फॉर्म को फिल किया है सारी जानकारी आपका कुछ ऐसा शो करेगा, जिसको कि बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए आप नीचे बढ़िएगा, प्रत्येक बिंदु को पढ़िएगा। उसके बाद यहाँ देखेंगे सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए डिक्लेरेशन का ऑप्शन आ जाएगा, नीचे बढ़ेंगे, I agree check box पे टिक कर दीजिएगा। उसके बाद ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों दिखा दिया form receive successfully, contact verification pending. तो यहाँ पे दोस्तों मेरे में पेमेंट का ऑप्शन नहीं आया क्योंकि मैं एससी कैटेगरी में फॉर्म को फिल किया हूँ, इसलिए पेमेंट का ऑप्शन नहीं आया। अगर आप ओबीसी और जनरल कैंडिडेट होंगे तो आप में पेमेंट का ऑप्शन आएगा, पेमेंट आप कर देंगे। उसके बाद आपका यहाँ पे successfully contact verification pending show करेगा। और दोस्तों यहाँ देखेंगे प्रिंट एप्लीकेशन का भी ऑप्शन है, प्रिंट पे क्लिक करके आप इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो आशा करूँगा दोस्तों वीडियो आपको समझ में आई होगी, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और बाय दोस्तों।